जो मनुष्य दूसरों के दुख और कष्ट समझता है, निश्चित ही ऐसे मनुष्य का दुख ईश्वर स्वयं हर लेते हैं। राधे राधे। sharmaji ki kahani channel पर आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। सब जीवों में मनुष्य बुद्धिमान है। मनुष्य का धर्म है सबकी भलाई करे। किसी किसी पशु की भी बुद्धि तेज होती है। बुद्धि से सत्य पर चलने का तरीका आता है और सत्य से परमात्मा प्रकट होते हैं। तो आइए जानते हैं कि बुद्धि से परोपकार करने पर एक शेर को कैसे स्वर्ग में स्थान मिला और उसका भव्य स्वागत हुआ। स्वर्ग में भव्य शोभा यात्रा निकल रही थी। किसी ने पूछा, इस सोने की पालकी में कौन बैठा है? उत्तर मिला, एक शेर बैठा है। शेर को स्वर्ग की पात्रता कैसे मिली? एक रात को बहुत आंधी, तूफान और वर्षा होने लगी। शेर अपनी गुफा में आया। शेर को गंध से पता चल गया कि इस अंधेरी गुफा में एक बकरी आकर छिप गई है। शेर ने अपने मन में विचार किया, अगर बकरी मुझे देख लेगी तो डरकर ही मर जाएगी। शेर गुफा के बाहर आकर बैठ गया। वह पहरा देने लगा कि कोई और हिंसक पशु इस गुफा में न चला जाए। उस रात बहुत वर्षा हुई। शेर पानी में भीगता रहा। शेर गुफा के बाहर ही बैठा रहा। सर्दी के कारण सुबह होते ही शेर की मृत्यु हो गई। लेकिन परोपकार का फल कभी भी व्यर्थ नहीं जाता। तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में लिखा भी है कि परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। दूसरों को सुख देना चाहिए, जितना हो सके हम दूसरों का हित करें। दूसरों की भलाई करना ही धर्म है। दूसरे को दुख देना अपराध है, दूसरे को कष्ट देना पाप है, दूसरे को सताना अधर्म है। शेर ने पशु होकर भी धर्म को निभाया। आज उसका स्वर्ग में स्वागत हो रहा है। मनुष्य हो या शेर, आत्मा सब में एक है। पशु हो या मनुष्य, नरक और स्वर्ग सब के लिए हैं। डाकू हो या साधु, सबका हिसाब बराबर होना है। अगर आप किसी को एक गिलास पानी भी पिलाएंगे तो उसका भी आपको पुण्य मिलेगा। तो जितना हो सके दूसरों का भला करे, भगवान फिर स्वयं आपका भला करेंगे। तो अगर ये कहानी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही Motivational Story की वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।